एक दिन एक गोडजिला समंदर से तेरते हुए एक बड़े से शहर में आ गया। वो अपनी ताकत दिखा कर सब कुछ बरबाद कर देना चाहता था। किंग कॉंग ये सब देख रहा था और उसे सबक सिखाना चाहता था। दोनों के पीच हाथ अपाई होने लगी। कभी कोई किसी पर भारी पड़ रहा था तो कभी कोई दूसरा। जब गोड़्जिला अपने मूँ से भाब फेक रहा था तो किंग कॉंग बड़ी मुश्किल से अपने आपको बचा रहा था। किंग कॉंग ने एक लाइट का खंबा लिया और गोड़्जिला को मारने लगा। फिर उसे उसकी पूंच से घुमा कर वापिस फेक दिया। इस कहानी से हमें ये शिक्षा मिलती है कि कभी अपने आपको किसी से ज्यादा नहीं समझना चाहिए।